अस्सिलाम वालेकुम ये संदेश मेरे मुस्लिम भाईयों के लिए है महमारी के समय में रमजान का पवित्र महीना हमारे सामने है इस महीने की इबादत मानवता को इस गंभीर संकट से मुख्त कर सकती है चुकि लोगल करोना वायरिस शारेरिक संपर्क से फैलता है सोशल डिस्टेंसिंग मतलब जिस्म की दूरी इस से बचने के लिए सबसे प्रभावी तरीका है कावे में पिछले दो महीने से तवाफ निलम्वित की गई है और मस्जिद नवीवी मदीना में और अन्य मस्जिदों में सामुएक नमाज अदा करने की मनाई की गई है भारी वारिश या मौसन की खरावी के दौरा में पेगंबर साहब ने भी मौजन को ये ऐलान करने के लिए कहा था कि किसी भी मस्जिद में आने की जरूरत नहीं है और फर्ज नमाज घर पे ही अदा की जानी चाहिए आप लोग ये याद रखें कि करोना की महामारी खराव मौसन की दुलना में कई गुना जादा खतरनाग है ये भी याद रखें कि इस वक्त लापरवाई भेरे विवार से अगर किसी को नुकसान या किसी की मौत हो जाती है तो कौन नूनी तोर पर तो ये एक गंवीर अपराद होगा ही और इसलाम के मताबिक ये बहुत बड़ा गुना होगा हमारी लापरवाई के गंवीर सामाजिक नतीजे भी हो सकते हैं आईए उन गलतियों को ना दोराएं जिससे हमारे मजहब, हमारे समुदाए, हमारे शेहर या हमारे राज्य को संदेख या शत्रुता की नजर से देखा जाएं लॉकडाउन और सामजिक दूरी का पालन करें रमजान के महीने में हम में से कई भाई तरावी की नमाज के लिए उत्सुख होंगे हम जानते हैं कि ये फर्ज नहीं है जब मस्जिद में जमात के फर्ज नमाज अदा नहीं हो रही है तो तरावी के लिए मस्जिद में जाने का कोई कारण नहीं है कृपया याद रखे कि तरावी एक तरह से तहजुद या कलाम लेल है अन्या दिनों की तरह इसे भी घर में एकांतिता में अदा किया जा सकता है और ऐसी गंबीर परिस्थिती में तो इसको घर पे ही अदा किया जाना चाहिए हदीस और इसलामी परंपराओं के अनुसार महामारी युद्ध और मानव संकटों के समय में साथ ही अगर उनमें से किसी खत्रे से डर है तो मुसल्मान घर पर नमाज अदा कर सकते हैं बेहनों और भाहियों मानवता एक गहरे संकट से गुजर रही है गरीबी और भूक जंता को परिशान कर रही है अल्ला की अबादत करने का सबसे अच्छा तरीका मानवता और लोगों की सेवा करना है जकात से बैतर कोई सेवा नहीं है आईए इस रमजान में भूके को खाना किलाकर जरूरत मंदों की मदद करके और दूसरों की जान बचाकर इस इबादत भरे महीने को और पवित्र बनाएं रमादान करीम झाल